Hello friends, welcome to Nik MechTech. तो जैसा कि आप सभी को पता है, हम लोग refrigeration and air conditioning subject पढ़ रहे हैं, यानी कि rac सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। तो इससे पहले पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Refrigeration क्या होता है, और मैंने कूलिंग को भी बताया था आपको, साथ ही Air Conditioning को बताया था किस तरीके से हम लोग Air Conditioning करते हैं। और उसमें एक चीज़ मैंने और बताई थी आपको, Unit of Refrigeration, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, आज की वीडियो में हम लोग COP यानी कि Coefficient of Performance के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, साथ ही इसके न्यूमेरिकल्स भी देखेंगे। तो दोस्तों देखो, ये सब पढ़ने से पहले एक छोटी सी जानकारी और मैं आपको दे देता हूँ। जो भी हम रेफ्रिजरेंट यूज़ करते हैं Refrigeration के अंदर, वो कौन-कौन से यूज़ करते हैं दोस्तों हम लोग। देखो सबसे पहली बात, ये यूज़ क्यों किए जाते हैं, ये भैया लो टेम्परेचर प्रोड्यूस करने के लिए यूज़ किए जाते हैं रेफ्रिजरेंट, ठीक है। कौन-कौन से रेफ्रिजरेंट हो सकते हैं आपके, फेरस हो सकते हैं, CO2 हो सकती है, है ना, H O two, H two हो सकता है, वाटर हो सकता है दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड हो सकती है ना। तो ये सब क्या है आपके कुछ रेफ्रिजरेंट हैं जो कि हम यूज़ करते हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं COP के बारे में। तो देखो एक चीज़ मेरे को खुद बताइए आप लोग कि आप सभी को अच्छी तरीके से पता है, ये जो सब्जेक्ट है अपना rac है ना, ये एप्लीकेशन पार्ट है किसका, थर्मोडायनेमिक का। तो आपने थर्मोडायनेमिक में पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा, second law of thermodynamic, Clausius और केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट पढ़ी थी ना, है ना। तो वही चीज़ है, आप लोग ऑलरेडी जानते होगे ये क्या है हमारे पास T2, ये क्या है हमारे पास T1, है ना, सिंक और सोर्स होते हैं ना, वही। तो वही चीज़ है, यहाँ पर हमको क्या दिया जा रहा है, वर्क दिया जा रहा है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर क्या मिल रहा है, रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट। ये जो यहाँ पर जो स्टोरेज प्लेस होती है दोस्तों, है ना, यहाँ से Q1 से Q2 हीट हमारी सप्लाई हो रही है इस तरीके से, तो ये जो स्टोरेज प्लेस होती है दोस्तों, यहीं पे हमें रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। इतनी सी बात आपको याद रखनी है। देखो इसको मैं और अच्छी तरीके से आपको बताऊंगा आगे, जब मैं VCRS cycle आपको बताऊंगा ना, VCRS cycle, उसमें मैं डायग्राम वगैरह बनाऊंगा, तब आपको समझाऊंगा स्टोरेज प्लेस क्या होती है, ठीक है, कैसे कंडेंसेशन एवापोरेटर काम करता है, वो सब चीज़। फिलहाल अभी आप COP को समझिए, तो इसके बीच में न्यूमेरिकल करने हैं हमें, इसीलिए मैं पहले इसको समझाता हूँ आपको। देखो COP अगर मैं निकालूँ Refrigeration की, COP निकालने के लिए, तो ये क्या होती है, refrigeration effect upon work input. तो देखो Refrigeration इफेक्ट हमें यहाँ मिल रहा है Q1 के ऊपर, तो यहाँ पर क्या हो गया, Refrigeration इफेक्ट। वर्क इनपुट क्या है, हमने क्या दिया वर्क इनपुट, यही तो हम वर्क दे रहे हैं इसको, W तो वर्क दे रहे हैं, तो वही चीज़ है। अगर मैं COP निकालूंगा Refrigeration की, तो देखो रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट की बात कर रहे हैं हम लोग, तो रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट कहाँ मिला है हमको, Q1 के ऊपर, तो मैंने Q1 लिख दिया।
वर्क इनपुट हम क्या दे रहे हैं, डब्लू दे रहे हैं, तो हमने वर्क इनपुट डब्लू दे दिया। अगर आप इसको डेफिनेशन में लिखना चाहते हो तो किस तरीके से लिखोगे कि रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट यानी कि R E is the heat removed from storage place to maintain the low temperature. हम लोग क्या करते हैं बेसिकली स्टोरेज प्लेस से क्या हीट रिमूव करते हैं, है ना। ये क्या कह रहा है, हीट रिमूव। खुद सोचिए जब हम किसी चीज़ के, किसी भी कोई भी चीज़ है हमारे पास, है ना, जैसे वाटर वगैरह, या फिर अगर हमको उसको ठंडा करना है तो हम क्या करेंगे, हीट को निकालेंगे ना, है ना, हीट को क्या करेंगे, रिमूव करेंगे और मेंटेन करेंगे, लो टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो यही चीज़ होती है दोस्तों रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट। तो आप लोग क्या रख सकते हो रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट के अंदर कि refrigerating effect is the heat removed from storage place to maintain the low temperature, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट जनरल निकलता है, ठीक है, क्यू वन अपॉन डब्ल्यू। अच्छा देखो इसको और समझिए, थोड़ी सी बात और मैं करता हूँ। तो देखो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, आपने देखा भी होगा ये रिवर्स कार्नोट साइकिल के बारे में, आपने थर्मोडायनेमिक के अंदर पढ़ा होगा कि रिवर्स कार्नोट साइकिल क्या होती है। तो यहाँ पर इसको भी समझ लीजिए, इसके बेसिस पे भी हम लोग न्यूमेरिकल्स करते हैं, एक फार्मूला और निकल कर आता है। तो देखो इसको हम लोग आइडियल Refrigeration Cycle भी बोल देते हैं और रिवर्स कार्नोट साइकिल भी बोल देते हैं। तो देखो अगर मैं इसमें टी एस डायग्राम बनाऊँ दोस्तों, तो देखो इस तरीके से टी एस डायग्राम होता है, वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर, है ना, ये हमारा डायग्राम बनता है। वन से टू हमारी क्या हो रही है, क्यू टू, ठीक है। यहाँ पर क्या है, हीट क्या है, हाई टेम्परेचर पे है, यहाँ जो हीट है वो क्या है, लो टेम्परेचर पे है। तो मैंने अभी क्या बताया आपको, जो हीट होती है हमारी, है ना, ये जो, ये क्या है हमारा स्टोरेज प्लेस है, क्योंकि क्यू क्या है, लो टेम्परेचर पे, तो यहीं पे हमको रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, लो टेम्परेचर मेंटेन कर रहे हैं, वहीं पे स्टोरेज प्लेस होता है हमारा और वहीं पे हमको रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर क्या है, क्यू टू, ठीक है। अब इसको समझिए कि अगर मैं सी ओ पी, मैंने जैसे आपको बताया सी ओ पी क्या होता है, refrigerating effect upon work, work input. तो देखो यहाँ पर रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट कहाँ मिल रहा है हमको, यहाँ मिल रहा है क्यू एल के ऊपर, तो मैंने क्यू एल लिख दिया, यानी कि हीट लोअर टेम्परेचर के ऊपर दोस्तों, ये हाई टेम्परेचर के ऊपर है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हीट रिजेक्ट हो रही है, यहाँ हीट क्या हो रही है, ऐड हो रही है, वही चीज़ है। यहाँ वर्क इनपुट वर्क इनपुट है हमारे पास। अगर मैं इसमें दोस्तों थर्मोडायनेमिक का फर्स्ट लॉ लगाऊं, जो कि आपको ऑलरेडी पता है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक क्या होता है साइकिल के लिए, नहीं पढ़ा है तो मैंने थर्मोडायनेमिक अच्छे तरीके से पढ़ा रखी है, प्लेलिस्ट भी बना रखी है, आप वहाँ जाकर देख सकते हो, ठीक है ना। तो देखो समझिए first law of thermodynamic cycle के लिए हमारे क्या होता था, समीशन ऑफ डब्लू बराबर समीशन ऑफ क्यू, यानी कि वर्क जितना भी वर्क है डायरेक्ट हीट में कन्वर्ट हो रहा है, है ना। यहाँ पर अगर मैं वर्क की बात करूँ दोस्तों, वर्क क्या है हमारे पास, नेगेटिव डब्लू ले रहे हैं हम लोग, वर्क क्या ले रहे हैं, डब्लू ले रहे हैं, लेकिन क्या हमें करना पड़ रहा है वर्क। देखो दोस्तों, यहाँ मैंने आपको पीछे बताया था, हमको यहाँ क्या है, वर्क करना पड़ रहा है, सिस्टम को वर्क देना पड़ रहा है हमको, है ना, सिस्टम को वर्क हमको देना पड़ रहा है, सिस्टम से वर्क मिल नहीं रहा है हमको, तो इसीलिए हम लोग यहाँ क्या ले रहे हैं, नेगेटिव डब्लू। ये हमारा नेगेटिव डब्लू हो गया। तो अगर मैं इसमें हीट की बात करूँ तो हीट क्या है हमारे पास, लो टेम्परेचर और हाई टेम्परेचर है ना, Q L minus Q H. तो देखिए यहाँ पर वर्क इनपुट की अगर मैं बात करूँ तो क्या होगा, माइनस अगर मैं इसमें से कॉमन ले लूँगा दोस्तों तो high temperature minus low temperature ये निकल कर आ जाएगा, ठीक है। और देखो एक चीज़ ये होगा हमारा वर्क इनपुट का फॉर्मूला। एक चीज़ और आपको पता है, जब हम हीट निकालते थे उसके अंदर थर्मोडायनेमिक के अंदर, तो टी डी एस इक्वेशन का यूज़ करते थे, ठीक है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर भी लगानी है हमको। देखो सी ओ पी अगर मैं निकालूँ इसमें, इसके अंदर, इसकी अगर मैं साइकिल की सी ओ पी निकालूँ तो किस तरीके से निकलेगी, देखिए क्यू एल हमारे पास जो हीट है, है ना, ये क्या है, रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट हमारे पास यही तो है, क्यू एल। वर्क इनपुट हमारे पास क्या है, Q H minus Q L, तो वर्क इनपुट हमारे पास Q H minus Q L है। अब आपको पता है क्यू बराबर कितना होता है, टी डी एस, तो क्यू की जगह मैंने क्या लिख दिया, टी डी एस, है ना, टी डी एस इक्वेशन लगा दी। डी एस की जगह मैंने डेल्टा एस लिख दिया, क्यू क्या हो गया, टी एल हो गया हमारे पास। इसी तरीके से दोस्तों टी एच की जगह टी एच डी एस और टी एल डी एस ये हमने लगा दिया, ठीक है ना, टी डी एस इक्वेशन को अप्लाई कर दिया। यहाँ से क्या होगा दोस्तों, डेल एस से डेल एस कट गया तो हमारे पास क्या रह गया, temperature low temperature upon temperature high minus temperature low, है ना। तो वही चीज़ है, सी ओ पी अगर मैं रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट की निकालूंगा तो क्या निकल कर आएगी दोस्तों, T L upon T H minus T L. तो इस तरीके से हमारी सी ओ पी निकल कर आती है। इसको हम सी ओ पी मैक्स भी बोल देते हैं। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं, आपको एक ये फॉर्मूला याद रखना है सी ओ पी Refrigeration के लिए, ठीक है, जिस, जिसके अकॉर्डिंग आपको न्यूमेरिकल दे रखा हो, जो, जो वैल्यू दे रखी हो उसके अकॉर्डिंग आपको लगाना है। एक तो ये फॉर्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए सी ओ पी मैक्स निकालने के लिए, ये आपको याद रखना है। एक ये याद रखना है कि वर्क इनपुट किस तरीके से निकालते हैं हम लोग, Q H minus Q L, है ना। मैंने टी वन टी टू नहीं लिया, डायरेक्ट हाई टेम्परेचर और लो टेम्परेचर लिया है ताकि आपको आगे चल के कन्फ्यूज़न ना हो दोस्तों। और एक आपको ये याद रखना है बस सी ओ पी Refrigeration के लिए क्या होता है, refrigerating effect upon work input. बस इतने से फॉर्मूले याद रखने हैं और देखिए सटाक से क्वेश्चन किस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, सिग्निफिकेंस ऑफ सी ओ पी, इसके बारे में भी आप लोग अभी हम बात कर लेते हैं। अगर मैं सी ओ पी का सिग्निफिकेंस निकालूँ, सिग्निफिकेंस निकालूँ दोस्तों, क्या होता है, सी ओ पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, रनिंग कॉस्ट के, ठीक है। भाई इतनी सी बात आपको याद रखनी है। इसका यूज़ आगे हो सकता है, वैसे फिर भी मैंने आपको बता दिया, ना हो तो भी ठीक है। अब चलिए हम लोग डायरेक्ट अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाँ, क्वेश्चन कहाँ गया हमारे ऊपर, देखो अगर मैं आपको क्वेश्चन बताऊं डायरेक्ट, लो अब हम लोग क्या है, क्वेश्चन करते हैं। तो दोस्तों देखिए हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिए। Working temperature in refrigerator are minus thirty degree Celsius and thirty two degree Celsius, ठीक है। और क्या लिखा हुआ है, if the actual refrigerator has a C O P of zero point seven five times the maximum C O P, ठीक है ना, and refrigerating effect five kilowatt, find the work input. हमको वर्क इनपुट निकालना है रेफ्रिजरेटर का। ये हमारे पास क्वेश्चन है दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग गिवन लिख लेते हैं कि हमें क्या क्या दे रखा है। देखो हमको लो टेम्परेचर दे रखा है माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस और हाई टेम्परेचर दे रखा है थर्टी टू डिग्री सेल्सियस। तो लो टेम्परेचर हमारे पास क्या है, माइनस थर्टी, ठीक है। इसको मैंने डिग्री सेल्सियस को मैंने क्या केल्विन में कन्वर्ट कर लिया, इसलिए मैंने क्या किया टू सेवेंटी थ्री को ऐड किया। तो टी एल हमारे पास क्या निकल कर आ गया, टू फोर्टी थ्री केल्विन। इसी तरीके से हमको हाई टेम्परेचर दे रखा है थर्टी टू डिग्री सेल्सियस। तो देखिए टी एच क्या है हमारे पास थर्टी टू डिग्री सेल्सियस, इसको मैंने केल्विन में कन्वर्ट कर लिया, यानी कि टू सेवेंटी थ्री ऐड किया है ना, थ्री जीरो फाइव केल्विन। तो हमने क्या केल्विन में टेम्परेचर को निकाल लिया। अब देखिए हमको क्या दे रखा है, सीओपी एक्चुअल जो सीओपी दे रखा है हमको zero point seven five times of the maximum COP, maximum COP के जीरो पॉइंट सेवन फाइव टाइम्स दे रखा है। तो सीओपी एक्चुअल हमारे पास क्या हो गया, zero point seven five time of maximum COP, ठीक है ना, ये हमको दे रखा है। और हमको क्या दे रखा है यहाँ पर, रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट दे रखा है आर ई, यानी कि फाइव किलोवाट। तो देखिए आर ई हमारे पास कितना दे रखा है, फाइव किलोवाट, ये हो गया। अब यहाँ से हम लोग सीओपी मैक्सिमम निकालते हैं पहले, सबसे पहले। तो सीओपी मैक्सिमम मैंने क्या बताया था आपको, देखो पीछे अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले आपको सीओपी मैक्सिमम किस तरीके से निकालते हैं। इसको सीओपी मैक्स भी बोलते हैं, मैंने बताया था अभी आपको क्या होता है, T L lower temperature, T H minus T L, इस तरीके से हम लोग सीओपी मैक्स निकालते हैं। दोस्तों वही हमको लगा निकालना है सीओपी मैक्सिमम निकालने के लिए, T L upon T H minus T L, ठीक है। टी एल हमारे पास लोअर टेम्परेचर कितना है टू फोर्टी थ्री, तो मैंने टू फोर्टी थ्री लगा दिया। टी एच हमारे पास कितना है three zero five, three zero five लगा लिया। टी एल कितना है टू फोर्टी थ्री। इसको जब मैं सॉल्व करूँगा दोस्तों हमारे पास कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट नाइन वन। आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। जब मैं सॉल्व करने के बाद ये हमारे पास निकल के आ गया सी ओ पी मैक्स। अब देखिए सी ओ पी एक्चुअल निकालने के लिए इसको हम लोग इसमें पुट करेंगे। सी ओ पी एक्चुअल क्या है हमारे पास zero point seven five into C O P max. C O P max हमारे पास निकल कर आ ही गया ऑलरेडी थ्री पॉइंट नाइन वन, तो वही मैंने सी ओ पी एक्चुअल में क्या पुट कर दिया zero point seven five multiply by three point nine one, ठीक है। ये कितना निकल कर आ गया हमारे पास टू पॉइंट नाइन थ्री, ये हमारे पास निकल कर आ गया। इसी तरीके से दोस्तों अब हमको निकालना है सी ओ पी एक्चुअल। अब देखो सी ओ पी एक्चुअल क्या होता है ये आपको पता है, एक्चुअल सी ओ पी क्या होता है मैंने आपको ये भी बताया था। सी ओ पी एक्चुअल क्या बताया था मैंने, refrigerating effect upon work input, ये मैंने आपको बताया था यहाँ पर। देखो Refrigerating effect upon work input यही तो बताया था। सी ओ पी एक्चुअल हमारे पास ये था, तो वही चीज़ मैंने निकाल दी। सी ओ पी एक्चुअल हमारे पास कितना होता है, रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट वर्क इनपुट, ठीक है। और सी ओ पी एक्चुअल निकल कर कितना आया हमारे पास, 2.93। तो देखो यहाँ मैंने 2.93 लिख दिया और सी ओ पी एक्चुअल की जगह क्या लिख दिया, 2.93 जो यहाँ पर निकल कर आया था। और ये एक्चुअल में होता क्या है, refrigerating effect upon work, work input, है ना। तो देखो रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट हमको दिया दे रखा है कितना, 5 किलोवाट। तो मैंने यहाँ रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट की जगह मैंने 5 किलोवाट लिख दिया। अब वर्क इनपुट ये ऊपर चला गया, ये नीचे आ गया, five point two point nine three हो गया। इस तरीके से हमारा वर्क इनपुट जो निकल कर आया 1.70 किलोवाट। तो दोस्तों यही हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि वर्क इनपुट को निकालना था हमको। तो इस तरीके से इतनी ईजिली आप लोग सॉल्व कर सकते हो दोस्तों, बहुत ज़्यादा सिंपल है ये क्वेश्चंस और हमको एग्जाम में बहुत ज़्यादा कठिन लगते हैं, ठीक है ना। तो देखो एक और बेहतरीन सा क्वेश्चन लेता हूँ और आप इसको सॉल्व करके दिखाइए मुझको, ठीक है। देखो हमको क्या दे रखा है क्वेश्चन में, a domestic refrigerator is set at 2 degree Celsius. हमारे पास डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर है, जो भी आपके घर में रहता है उसको बोलते हैं हम लोग डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर, ठीक है ना। ये 2 डिग्री सेल्सियस पर सेट हो रखा है and handless a thermal load. देखो हमको थर्मल लोड दे रखा है किलो जूल पर डे में, ठीक है। अब ये जो थर्मल लोड जो दोस्तों दे रखा है यही हमारे पास क्या है, रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट। इसको ही हम लोग रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट बोलते हैं, ठीक है। और क्या दे रखा है, द एम्बिएंट टेम्परेचर दे रखा है हमको, एम्बिएंट यानी कि बाहर का टेम्परेचर दे रखा है 30 degree Celsius and C O P दे रखा है हमको कितना, 0.5 times of Carnot refrigerator. Carnot refrigerator का 0.5 टाइम हमको सी ओ पी दे रखा है। Find the daily electrical consumption in kilowatt hour, kilowatt hour में निकालना है हमको, ठीक है ना। अब देखो किस तरीके से हम लोग इसको करेंगे। सबसे पहले वही टेम्परेचर को लिख लीजिए, क्या क्या टेम्परेचर दे रखा है हमको। लो टेम्परेचर दे रखा था 2 डिग्री सेल्सियस, तो two plus two seventy three यानी कि हमने कैल्विन में कन्वर्ट कर लिया। हाई टेम्परेचर हमको कितना दे रखा था, 30। एम्बिएंट टेम्परेचर जो होता है वो हाई टेम्परेचर होता है दोस्तों। इसको हमने 273 से ऐड किया यानी कि 303 केल्विन, केल्विन में कन्वर्ट कर लिया सबसे पहले, ठीक है। देखो ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले आप गिवन लिखा करो। और हमको क्या दे रखा है, ये 8000 दे रखा है किलो जूल पर डे में रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट दे रखा है, वो यहाँ पर लिख लीजिए। रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट कितना दे रखा है, 8000 किलो जूल पर डे, ठीक है। अब दोस्तों देखिए वही चीज़ हम, आ, हमको क्या इलेक्ट्रिकल कंजम्पशन निकालना है, यानी कि हमको वर्क इनपुट निकलवाया है, ठीक है। वर्क इनपुट पूछा गया है, तो देखिए अब क्या पूछा गया है, वर्क इनपुट कितना होगा। तो देखिए वही सी ओ पी मैक्स किस तरीके से हम लोग निकालते हैं, T L upon T H minus T L, है ना, मैंने अभी आपको बताया था। तो टी एल हमारे पास कितना है, two seventy three, two seventy three निकाल दिया हमने। टी एच हमारे पास कितना है, three zero three, three zero three लिख लिया, है ना। तो ये हमारे पास सी ओ पी मैक्स कितना निकल कर आ गया, 9.82।
और सीओपी एक्चुअल कितना होता है, देखो एक्चुअल कितना सीओपी दे रखा है हमको यहाँ पर, COP of system is 0.5 times that of Carnot refrigerator, है ना। कार्नोट रेफ्रिजरेटर यानी कि सीओपी जो हमको दे रखा है मैक्सिमम सीओपी के 0.515 टाइम दे रखा है। तो सीओपी एक्चुअल कितना दे रखा है, 0.5 टाइम ऑफ सीओपी मैक्स, हमारे पास 9.82 निकला तो वो हमने मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ से हमारे पास सीओपी एक्चुअल निकल कर आ गया 1.47 दोस्तों, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, सीओपी एक्चुअल होता क्या है, refrigerating effect upon work input. तो सीओपी एक्चुअल हमारे पास कितना निकल कर आया 1.47, तो वो मैंने सीओपी एक्चुअल यहाँ पर लिख दिया। रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट हमको दे रखा था 8000, वर्क इनपुट हमसे पूछा गया है दोस्तों, तो वर्क इनपुट को इधर ले जाओ, इसको नीचे ले आओ, तो वर्क इनपुट यहाँ पहुँच गया, ये नीचे आ गया दोस्तों। अब देखो यहाँ पर अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा दोस्तों तो कितना आएगा 5442.17, ये आएगा किलो जूल पर डे में, क्योंकि हमको रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट इतनी इसी में दे रखा है। लेकिन हमसे पूछा कितना है, किलो वाट पर आवर में पूछा है दोस्तों। देखो यूनिट का ध्यान रखना है बस आपको। देखिए तो ये तो किलो जूल पर डे में दे रखा है, तो देखो मैं क्या करूँगा इसमें, जैसे देखो किलो जूल पर डे ये हमको दे रखा है, इसमें मैं सेकंड का मल्टीप्लाई करूँगा ऊपर, सेकंड का डिवाइड करूँगा नीचे। तो दोस्तों देखो किलो जूल पर सेकेंड ये जो होता है ये अपना क्या होता है, किलो वाट, है ना। और देखो एक सेकेंड में कितने होते हैं, वन अपॉइंट थर्टी सिक्स, है ना, हंड्रेड कितना हावर होते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ एक सेकेंड में इतने होते हैं, तो वही चीज़ मैंने एक सेकेंड की जगह कितना हो गया, नीचे मैं क्या कर दूंगा थर्टी सिक्स हंड्रेड से थर्टी सिक्स थाउजेंड से थर्टी सिक्स हंड्रेड से क्या कर दूंगा, डिवाइड कर दूंगा दोस्तों। तो ये जो हमारे पास 5442.17 जो हमारा आंसर निकल कर आया था, इसमें मैंने क्या किया थ्री सिक्स डबल जीरो से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। तो ये हमारे पास वर्क इनपुट निकल कर आएगा, वो कितना निकल कर आ जाएगा दोस्तों, 1.51 किलो वाट पर हावर, ठीक है। ये हमारे पास आंसर हो गया। तो इस तरीके से बहुत इजी क्वेश्चन होते हैं, बस आपको क्वेश्चन समझना होता है किस तरीके से आपको करना है। तो क्वेश्चन करने का यही एक तरीका है, आप पहले उसको नोट करें क्या क्या आपको दे रखा है, आप ढंग से समझिए, ठीक है ना। बाकी सीओपी की जितने भी फॉर्म, जितने भी क्वेश्चंस होते हैं ना, मोस्टली इन्हीं न्यूमेरिकल से निकल कर आते हैं। वो मैंने आपको डेमो दे दिया किस तरीके से आपको करना है। तो अगर आपको और भी क्वेश्चन में क्वेरी है तो आप मुझे नीचे टेलीग्राम, मैंने नीचे टेलीग्राम ग्रुप ऐड कर रखा है, वहाँ मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, या पर्सनली कुछ भी पूछना चाहते हो तो मेरे से Instagram पर मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट में बताएं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो, पसंद आई हो, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको मैं उसमें वी सी आर साइकिल पढ़ाऊँगा।